Hello everyone, welcome to all in next fame. Guys, आज हम डिस्कस करेंगे बिहार पीआरटी की जो कट ऑफ होगी वो क्या होगा, because यहाँ का जो पेपर था वो काफी स्टैंडर्ड, उसका जो पेपर का था वो काफी हाई स्टैंडर्ड था और एक भी कैंडिडेट ऐसा नहीं मिलेगा आपको जिसने ये कह दिया हो कि भाई मेरा जो पेपर हुआ बहुत ही अच्छा हुआ, क्योंकि पेपर का जो लेवल था, जो सिलेबस था, कहीं भी मैच नहीं खाता। और क्या कट ऑफ रहेगी उसको हम डिस्कस करेंगे, क्या फैक्टर्स रहेंगे, क्या क्या चीजें जो अतुल प्रसाद ने भी बाद में ट्वीट किया कि हाँ भाई ऐसी ऐसी चीजें रहेंगी, वो क्या क्या फैक्टर होगा और कट ऑफ कितनी जा सकती है, कितने नंबर पे आप अपने आप को सेफ समझ सकते हैं। इन सभी पॉइंट्स को आज मैं वन बाय वन डिस्कस करूंगा। तो गाइज, बिहार पीआरटी, आपने केवीएस पीआरटी अगर दिया होगा तो आपने देखा होगा कि वहां पर एक सिलेबस डिफाइंड होता है कि हाँ भाई इसके ये ये सिलेबस है, इस तरीके से आपका एग्जाम कंडक्ट होगा। यहां भी सिलेबस डिफाइन था हालांकि, बट उस सिलेबस के अकॉर्डिंग क्वेश्चंस नहीं पूछे गए। तो फर्स्ट फैक्टर जो पेपर की कट ऑफ को डिसाइड करता है वो क्या है कि आपका पेपर का जो स्टैंडर्ड है, स्टैंडर्ड क्या है आपके पेपर का। दूसरा, एग्जाम में कितने बच्चे प्रेजेंट रहे हैं, ये भी एक फैक्टर है। थर्ड, वैकेंसी कितनी है, वैकेंसी कितनी है। उसके बाद मनोदशा की बात करें, बच्चों की मनोदशा कैसी रही, ये भी एक फैक्टर है। तो यहां पर एक एक फैक्टर्स क्या कट ऑफ जाएगा वन बाय वन आप क्लियरली समझ जाओगे कितने पे आपका स्कोर है और कितने पे आपका सिलेक्शन हो जाएगा, डरने की जरूरत नहीं है। यदि हम बात करें स्टैंडर्ड की, तो पेपर का जो स्टैंडर्ड था उन्होंने ये बोला था, भाई मैथ्स की यदि मैं बात करूं, पहली बात तो बोला प्राथमिक गणित, क्या बोला था इन्होंने, प्राथमिक गणित। बट आप उसमें देखो, उसमें सेक्टर, प्राथमिक गणित में सेक्टर कहां आता है भाई, सेक्टर का कॉन्सेप्ट है नहीं है। इक्वेशन पूछ लिया, यानी कि समीकरण पूछा, समीकरण का कॉन्सेप्ट है नहीं है। तो फिफ्थ क्लास तक तो कुछ है ही नहीं। यहां पर शंकु पूछ लिया हमसे, अब शंकु, गोला, इन सब का कुछ है कॉन्सेप्ट नहीं है। ये सारे कॉन्सेप्ट ये था नाइन्थ क्लास में, नाइन्थ क्लास का कॉन्सेप्ट है, नाइन्थ क्लास में पूछ, तो नाइन्थ का पेपर उठा के प्राइमरी में पूछ लिया, तो यहां तो पेपर का स्टैंडर्ड आपको समझ में आ गया होगा। साइंस के क्वेश्चन भी ऐसे थे, साइंस का क्वेश्चन भी ऐसा था, जैसे एक था एक क्वेश्चन, एक आयरन में, आयरन को आप HCl में डालोगे तो कौन सी गैस इवॉल्व होगी यहां पर, तो हाइड्रोजन गैस। अब ये फिफ्थ तक का बुक में कहीं भी मिलेगा आपको, कहीं नहीं मिलेगा।
तो कहीं ना कहीं लेवल इसका हाई था, यानी कि स्टैंडर्ड इसका हाई रहा। नेक्स्ट प्रेजेंट की यदि हम बात करें तो एग्जाम में 80% से ऊपर कैंडिडेट प्रेजेंट थे, 80% अटेंडेंस रही है स्टूडेंट्स की, ठीक है। उसके बाद वैकेंसी की मैं बात करूं तो वैकेंसी कितनी है, 79,943 वैकेंसी, अप्रॉक्स 80,000 वैकेंसी है यहाँ पे, अप्रॉक्स 80,000 वैकेंसी। तो वैकेंसी बहुत ज्यादा है। उसके बाद जो कैंडिडेट की मनोदशा रही वो काफी कहीं ना कहीं खराब सी रही, स्पेशली बीएड कैंडिडेट की, क्योंकि बीएड कैंडिडेट असमंजस में कि यार दे ना दे, होगा नहीं होगा, बहुत सारे लफड़े। 11 अगस्त को सुप्रीम कोर्ट का जो जवाब आता है उसमें क्या किया गया, बीएड को बाहर कर दिया। तो कुछ भी हो सकता है यहाँ पर। अब जब से रिजल्ट वो सुना इन्होंने लोग, लोगों ने सुप्रीम कोर्ट का, उसके बाद पढ़ाई में कोई मन नहीं, भाई हाँ चीजें चल रही है, ठीक है यार दे आएंगे जो होगा। तो यहाँ पर कोई क्लियरिटी नहीं है इनका कि हाँ क्या होगा नहीं होगा इनके साथ। तो कहीं ना कहीं इसका बेनिफिट किसको मिलेगा, बीटीसी वाले को मिलेगा, बीटीसी वालों को मिलेगा। अगर ये होते हैं, इनको मान्यता दे देते हैं भाई कि आप भी, आपका सिलेक्शन होगा, अभी आगे कुछ भी हो सकता है, हाँ भी ना भी, कुछ भी है, हाँ ना की कंडीशन में तलवार लटके इनके गर्दन पे, छुरा कभी भी चल सकता है, ठीक है। तो इनका सीन थोड़ा अलग है अभी। तो स्टैंडर्ड, अब हम बात करेंगे कट ऑफ पे कि कट ऑफ क्या रहेगी। अब देखो पेपर में जो ऑप्शन दिए गए एग्जाम में, ये भी एक फैक्टर है भाई। एग्जाम में ऑप्शन थे पांच, एग्जाम में ऑप्शन थे पांच, तीन ऑप्शन तो ठीक थे, चौथा ऑप्शन एक या एक से अधिक, अच्छा, और पांचों ऑप्शन इनमें से कोई नहीं, तो बच्चा कंफ्यूज। अब पांच ऑप्शन का बच्चा पीआरटी वाला का पेपर देता ही नहीं है, वो चार ही ऑप्शन उसने देखे हैं, चार ऑप्शन देखे तो पांचवा तो देखता ही नहीं है। तो यहां पर एक ये भी फैक्टर रहेगा। तो गाइस वन बाय वन यदि हम बात करें कट ऑफ की, तो एक देख लो पहले बेसिक कि जो कट ऑफ इन्होंने कितनी पहले डिफाइन की थी वो हम देख लेते हैं। तो जनरल की जो इन्होंने कट ऑफ डिफाइन की थी, जनरल, फिर उसके बाद बीसी ओबीसी के दो पार्ट, दो बेटे, एक बीसी और एक ईबीसी, ओबीसी के दो लड़के, बीसी एंड ईबीसी हो गया। अब उसके बाद क्या है, SC ST and woman, then PWD, ये सब एक कैटेगरी में है। पीडब्ल्यूडी ये सारे के सारे कहां है, एक कैटेगरी में। तो जनरल को जो कट ऑफ बोला इन्होंने, वो बोला भाई 40% आप लाओगे मिनिमम 40%। उसके बाद बीसी को बोला गया भाई 36.5%, ठीक है, ईबीसी 34%, और एससी एसटी वुमन बत्तीस परसेंट। पेपर कितने का हुआ? 120 मार्क्स का आपका पेपर था, 120 नंबर का पेपर था और 40, 36.5, 34, 32% मिनिमम क्राइटेरिया रखा गया। इसके अकॉर्डिंग कितने मार्क्स लाने होंगे इसको? 48 मार्क्स इसको लाने हैं, इसको लाने हैं भाई 44, इसको 41 और इसको 39। मिनिमम क्राइटेरिया है ये। 44 मार्क्स बीसी वाला लाएगा, ईबीसी 41 और 39 marks SC ST women and PW, कहीं की भी वुमन हो, जनरल की हो, अदर स्टेट की वुमन हो, सबके लिए इतना ही मार्क्स रखा गया वुमेन्स के लिए खासकर। 48 मार्क्स जनरल वालों के लिए। अब bpsc chairman अतुल प्रसाद को भी लगता है डर इस चीज का कि कट ऑफ उन्होंने भी देखा भाई कि कट पेपर का जो लेवल है वो काफी हाई है और कट ऑफ के लिए उन्होंने स्पेशली बोला कि कट ऑफ को हम क्या कर सकते हैं, कम कर सकते हैं, क्योंकि हमें जो बच्चे लेने हैं वो 75% हमें बच्चे लेने हैं। किसका? अस्सी हजार। यानी टोटल जो वैकेंसी है 79,943 का 75% हमें लेना ही लेना है। यानी हम टोटल इसको अस्सी हजार मान ले, 80 के माने तो 80 के का साठ हजार, साठ हजार तो लेना ही लेना है एट एनी कॉस्ट। अब साठ हजार रखना है तो मिनिमम उनको एक चीज ये भी डर लगा, उन्होंने क्लियरली बोला है कि भाई पेपर के का जो कट ऑफ मिनिमम क्राइटेरिया उसको कम कर सकता है बीपीएससी, क्योंकि 75% लेना है। अब इतने मार्क्स नहीं आने वाले बच्चों को पास करने के लिए भी लाले पड़ने वाले कि यार एग्जाम अप्रोक्स क्लियर हो जाए, वो भी मुश्किल है कि एग्जाम क्लियर हो जाए। 30 नंबर 35 नंबर लाना भी बहुत बड़ी बात होगी। 5 ऑप्शन, पेपर का स्टैंडर्ड ऐसा, मैथ्स के क्वेश्चन ऐसे, रीजनिंग आसान, ये रीजनिंग तो सभी के लिए वैसे ही सब चलता है, बट यहां पर जनरल स्टडीज बहुत मुश्किल। अब आप ऑनलाइन पढ़ते होगे, कहीं किसी भी यूट्यूब पे पढ़ा होगा आपने चैनल पे, ऑनलाइन में सिर्फ एक ही चीज, वही वन लाइनर वन लाइनर को डीपली नहीं कराएगा, बट यहाँ पेपर इतना डीपली यार, जैसे आप बीपीएससी का पेपर या आप अधिकारी बनने वाले, अधिकारी तो नहीं बना रहे, अब एक पीआरटी टीचर ही तो बना रहे हो यार, अधिकारी थोड़ी बना रहे हो। तो कहीं ना कहीं पेपर का स्टैंडर्ड बहुत ज्यादा हाई था। तो यहां पर जो कट ऑफ होगी वो कितनी जा सकती है वो इंपॉर्टेंट है। अब मैं उस पर डिस्कस करता हूं कि कट ऑफ आपकी कितनी जा सकती है। तो ये सारे पॉइंट्स मैंने आपसे डिस्कस कर दिया। अब यदि हम बात करें कट ऑफ की गाइस, तो देखो यहां पर जो मिनिमम क्राइटेरिया रखा गया है जनरल का 48 नंबर। अब इतने भी नहीं आएंगे, इतनी सीटें हैं, सीटें बहुत है भाई, बहुत ज्यादा सीटें हैं। अब यहां पर क्या होगा, कट ऑफ की यदि मैं बात करूं कितनी कट ऑफ जा सकती है, तो यदि हम बात करें जनरल की, then BC, EBC, SC, ST, women को हम यहीं रखते हैं और पीडब्ल्यूडी को रखते हैं, ठीक है। अब कितनी कट ऑफ इनकी जा सकती है, देखो इससे ये जो मिनिमम क्राइटेरिया है इससे तो कहीं ना कहीं और भी कम करना ही पड़ेगा बीपीएससी को। एक भी पेपर भाई उस हॉल में कहीं भी जितने भी पेपर थे, कि जितने सेंटर थे, कोई भी स्टूडेंट ये नहीं कह सकता कि पेपर भाई इजी था, सबके लिए टफ पेपर था। तो सबके लिए टफ था तो कट ऑफ डेफिनेटली कम, और 75% सीटें भरनी है। तो जनरल की यदि मैं बात करूं, देखो 48 पासिंग मार्क्स है, जो आउटसाइडर है, आउटसाइडर है, जनरल है, आप 60 मार्क्स पे, देखो कहने के लिए कोई 90 कह सकता है, 80 कह सकता है, बट 60 मार्क्स पे है आपके, तो आप अपने आप को सेफ समझो, 60 मार्क्स पे डेफिनेटली हो जाएगा। 60 मार्क्स हो सकता है इससे भी कम जाए। उसके बाद हम बीसी की बात करें तो बीसी को आप और कम कर सकते हैं 5 नंबर। अब ये बीसी 55 मार्क्स जिसके भी हैं सेफ समझो। ईबीसी की बात करें तो ये 50 मार्क्स, इस पे आप सेफ समझो, 50 मार्क्स पे आप सेफ समझो खुद को कि हाँ भाई आपका डेफिनेटली हो जाएगा। और वुमन एससी एसटी की यदि हम बात करें तो भाई इनका देखो आप पहले ही उनतालीस है, पहले ही उनतालीस, तो 40 से 45 नंबर इसको आप रख सकते हो, 45 मार्क्स। अब जितने भी ये मार्क्स मैंने रखे हैं 60, 55, 50, 45, यार पेपर दे के आया हूं भाई, ऐसा नहीं हवा में बोल रहा, 60, 55, 50, 45। अब ये जो मार्क्स है ये मार्क्स इससे ज्यादा तो नहीं जाएगा कट ऑफ, हालांकि इससे माइनस पांच और हो सकता है। अब ये वुमन के 45, ये कम भी जाएगी, उनतालीस तो पासिंग मार्क्स है, उसको भी ये कम करने की तैयारी में है, उसको भी कम करेंगे, तो ऐसा भी हो सकता है कि 30 मार्क्स पासिंग रख दे, तो कट ऑफ ये हो सकता है कि 40 35 पे भी सिलेक्शन हो, तो यहां पर कुछ भी हो सकता है। अभी कट ऑफ और कम जाएगी तो 60 तो मैक्सिमम रखे, जिनका है वो तो सेफ समझना है अभी, बट इसमें से 5-5 नंबर और घट जाएंगे, हो सकता है उससे भी ज्यादा कम हो, तो कहीं ना कहीं कट ऑफ बहुत ही लो देखने को मिलेगी आपको। तो यहां पर घबराने की कोई बात नहीं, बीपीएससी ने जैसा बोला वैसा पेपर नहीं दिया।
हालांकि जो सेकंड पेपर था वो लॉलीपॉप पेपर, बहुत इजी पेपर बनाया। वहां पे मैंने आपको पहले ही बोला कि हर एक स्टूडेंट इतने मार्क्स लेकर आएगा ही लेकर आएगा, पेपर का लेवल ऐसा था। बट यहाँ पर बेवकूफ़ बनाया, कहीं ना कहीं बच्चों के साथ खिलवाड़ हुआ कि हाँ भाई पेपर यार कोई अधिकारी एसडीएम थोड़ी बनाओगे आप, उसको पीआरटी का पेपर ही तो कराओ रहे हो। तो ये आपका कट ऑफ मार्क्स है, इससे भी कम आपको देखने को मिलेगा। सो गाइज परेशान होने की जरूरत नहीं है। आप दोबारा जिन्होंने एस टेट भरा होगा और होप सो आप सभी ने भर दिया होगा, तो एस टेट जिन्होंने भरा है, अक्टूबर में एग्जाम है, नवंबर में रिजल्ट है और दिसंबर में फिर से वैकेंसी आने को तैयार है। तो गाइज ऑल द बेस्ट और होप कि आप सभी का सिलेक्शन हो। Thank you very much.